सुरा मेरे नज्च पम्मट कानवेर ननी सिखा पजिंग समाधियामी धम पकास उत्सब या धीपावली या दीवाली दीवाली धीपावली भारत ही नहीं पूरे एशिया का बहुत ही प्रमुख एक उत्सब है फैस्टिवल है और ये उत्सब और फैस्टिवल इसलिए ज़्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा प्राचीन पुराना है मगर किसी को भी आज तक इसकी सही जानकारी नहीं है कि दीपावली दीवाली या धम पिकास उत्सब तब से कैसे आरभ हुआ क्योंकि भारत की सभी पुरानी किताव हैं अगर इत्यास की हम चाने तो उसमें भी नहीं मिलता और जो बिना इत्यासी किताव हैं जिनमें ना समय है ना प्रिकासक है ना लेखक है ना राइटर है ना ही इस्थान है और नहाई उन किताबों में ये जानकारी है कि ये पहले कहां से चला या जो इसमें जो जानकारी है उसकी कोई authenticity या उसका कोई पत्थर या उसकी कोई लिखाई कोई काम पर मिलता हो इसका मतलब जो दिपावली या जो धम पिकास उस्सव है वो पुराना है काफी मगर बुद्ध का जो साहित्य है यानि बुद्ध ने जो थियासिक साहित्य लिखा हुआ है उसके साहित्य में जो स्री लंका में मिलता है दीबदान करके वहाँ से एक लाइन मिलती है जो बताई जाती है और जिसका जिक्र जो सम्यक प्रकासन के शांति सुरु बहुजी है उन्होंने अपनी वीडियो में किया है दीप दान करके जहां दीप दिये जाते हैं तो उन्होंने उसका नाम दीप दान उसब वहां से लिया मगर धम प्रकास उसब यानि जो दीपावली है वो दिपावली ये तो तैह है कि वो बुद्ध के बाद आरम हुई है और चुकि इसका नाम धम पकास उसव है धम का प्रकास है तो ये भी तैह है कि ये धम की दिपावली है धम की दिपावली है तो ये धम की दियावली है तो दीप सब्द कहां से आता है? दीप सब्द आता है पुद्ध के थ्यास से, जो हम कहते हैं अत्त दीपो भव, यानि अपना दीपक हो जाओ, अपना दीपक बनो, अपना दीपक हो, तो इसका मतलब है कि दीपक क्या करता है? प्रकास देता है, तो यानि कि आपको अपना प् जलना है और खुद को कैसे प्रकास देना है ये उधारन बुद्ध ने सैट किया बुद्ध ने बताया तो बुद्ध नहीं कहा अतदीप भाव यानि बुद्ध पहले खुद जले जलने के बाद में जलने का मतलब है तब किया साधना की विपसना की मेडिटेशन किया साध किय जिसको स्राद भी बहुते हैं साध किया तो जो साध किया, साधना की, तब किया, मैटिशन किया, विपसना की उसमें वो जले, छे साल तक उन्होंने महरत की उसके बाद जो प्रकास आया, पकास आया वो पकास को धम के नाम से जाना क्योंकि धम का मतलब है एहंग, धारन, यानि जो मैं धारन करता हूँ यानि जो वस्तोय धारन करती है, यानि जो प्रकती है, जो नेचर है, जो नेचर का लो है तो उस नेचर के लो की वैसे इसका नाम धम पकास उससपड़ा तो जाहिसी बात से उससप का मतलब है कि वहाँ जितने भी लोग हैं उन सम्में इसका वास कराना उन सब को बताना कि उस्सभ हुआ है, वहाँ सारा सम्मेलन हुआ है तो ये धमके आने के बाद हुआ है और जायसी बात है कि धमके बाद में जो उस्सभ स्टार्ट हुए है वो बुद्ध नहीं आरम की है तो ये तै है, इसमें कोई जगड़ा नहीं है कि ये बुद्ध से आरम होती है और बुद्ध के अत दीपो भव से दीपक आया है दीपक नाम पाली के अंदर ही पहले से है और दीपक से ही बहुत सारे सब्द बने है और दीप दान भी वही से बना है यानि प्रकास का दान करना धम के प्रकास का दान करना इसका मतलब कोई ये ना समझे कि एक दिया लिया क्योंकि दिया से दियाबली बनी है दिवाली बनी है और दीप से दिपाबली बनी है तो उन्हों का मतलब ये की है दिया जो सब्ध है वो बाद में आया है दीप सब्ध पुराना है गुद्ध से पहले का तो वो जो सब्ध है जहां से ये दीपों की आवली बनी है आवली का मतल़ होता है पंखती बनाना, लाइन बनाना कैसी लाइन बनाई है? एक तो आप कैसकते हैं कि दिये से दिये जलाना और लाइन में लगाना दीपावली होगी आज के समय मगर धम प्रकास दीपावली बनानी हो या धम प्रकास की दिवाली बनानी हो तो धंब के प्रकास की लाइन लगानी है ये लाइन बुद्ध ने बनाई जब बुद्ध ने सभी लोगों को लगाता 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 लाइन लगाकर धंब सिखाया और सबसे पहले अपने गाउं से अपने कपिलवत्थु थे अपने कपिल वत्थु में जाकर अपने परिवार के लोगों को वहां से उनको लिया और वहां से उनको सिखाया जब उनके पिता ने बहुत ज़्यादा कोशिश की कि वो एक वार गाउं आए तो वो गाउं आए यानि कपिल वत्थु आए अपने कबीले में आए اور قبیلے में जब वो आते हैं तो आने का नियम बुन्ध में बनाया है कोई भी भिक्कू बारिस में कहीं नहीं जाएगा बारिस में वहीं रहएगा उसको वसावास करना पड़ेगा बारिस में जाना आसानी क्योंकि बारिस हो रही है कीचर है, पक्की सड़क तो है नहीं, इंट तो है नहीं और पत्थरों की सड़क बहुत बाद में असोख ने बनवाई हैं तो कच्छे रास्ते हुआ करते थे जो साप से, कीट से, पतंगों से, जाड़ियों से भर जाया करते थे इसमें चलना जान का जोखिम होता था, इसलिए बुद्ध ने नियम दिया कि आपको यहीं रहना है, कम से कम तीन महिने, जादा से जादा चार महिने, तीन महिने के बाद आप जा सकते हैं, पवर न बोते हैं उसको, यानि पवन की तरह आपको रमन करना है, तो निकलना है बाह को संग चल देता है कपिल वस्तु की तरह है जब कपिल वस्तु जाता है तो वहां जो पहुंचना है तो खबर आती रहती है कि अब बुद्धी यहां पहुंच गए बिक्को के साथ बिक्को संग के साथ बुद्धी यहां पहुंच गए हैं और जो वह पहुंचने वाले हैं ज चावल की फसल को तंडुल बोलते हैं, चावल की दानों को तंडुल, और तंडुल नाम बहुत फेमस है, मगर अभी हटा दिया गया है, चावल को भात बोलते हैं, पके हुए को, या भात सही भत्ता बना हुआ है, और चावल सब्द जो आया है, वो बाहर से आया है, पाली का स तो इसको तंडूल बोलेंगे, इसको भात बोलेंगे, इसको ओधन बोलेंगे, ओधन से ही नाम है, जो बुद्ध के पितार का नाम है सुद्धोधन, यानि साफ चावल, और जो अमित ओधन है, यानि की जिनकी आभार खतना होती हो ऐसे चावल, या जो सुकोधन है, उनके चा और धहीं से धानने बना है और धहीं से धन बना हुआ है यह जितने भी हैं चाहें वो जोंके धहीं हैं धानने हैं ग्रेंस हैं दाने हैं या वो गहों के दाने हैं या वो मकई के दाने हैं किसी के भी अबाजरे के दाने हैं उन सब को धहीं बोला जाता था तो धहीं आ रहा है धन आ रहा है धान आ रहा है तो इसको कैसे प्रदर्स करते हैं क्योंकि पुराने समय में जो महिला थी वो प्रधान थी घरों की तो प्रधान कौन है प्रधान है महा माया है नहीं प्रजापती गौत्मी तो प्रजापती जो वहां है और धान की पूरी मालिक है तो आपने एक फोटो देखा होगा जिसमें एक महीला बैठी हुई है और उपर से दो हाती धाई को और धान को लगाता डाल रहे हैं अभी तो फोटो बहुत ज़्यादा प्रचले थे जिसमें वो लखो धान डाले लखमी है यानि कि ला लाखों को आज की समय लाख बोल दिया तब लाख की गिंती नहीं हुआ करते थी अभी लाख की गिंती है लाख का मतब जादा जिसमें चिन हो जिसके बहुत जादा धेर हो और कोटी माने जिसका शिखर बना हुआ हो कोटी रासी मतलब जो शिखर का धेर हो उसको कोटी रास नहीं थे तो ये बहुत छोटी छोटी बात है जो देपावली से सम्धित हैं ये कमाल की जानकार इसलिए है क्योंकि बुद्ध रास्ते में हैं और चल रहे हैं तो क्या आ रहा है धन तंडुल वंती तंडुल का मतलब चावल है धही का मतलब है धही का मतलब है धान में यानि क और धन वंत्री से ये धन तेरस पड़ गया, क्योंकि ये तेर्वे दिन आता है, तो धान का तेर्वा दिन, धान आ रहे हैं, धान इखटे के जा रहे हैं, पूरे साक्य संग में, ताकि भिक्कु संग को खाना खिलाना है, बढ़िया खाना खिलाना है, तो अगला दिन कौन सा ह काड़ी 14, काड़ी 14 का मतलब है, काड़ी का मतलब रात काली है, तो काड़ी 14 का मतलब है, काड़ी मतलब रात हो गई, और 14 का मतलब है, चौधमा दिन, जब पूरी तरह से चंदरमा खतम हो रहा है, और छोटा होके बिल्कुल गाय खुरा है, और अगले दिन अमावस है, तब चांद दिखाई नहीं देगा, पूरी रात काली होगी. जो ये पिंडी पात होता था, यानि पिंडी बनाई जाती थी, जिसमें दूद, जिसमें शहद, जिसमें चावल होते थे, मिक्स करके बनाई जाता था। तो वो सारी सारी त्यारी कर रहे हैं, और वो घरों के आसपास उजाला भी कर रहे हैं, दिये तो रोजी जलाते हैं, कोई ऐसा नहीं है कि वहाँ हमेसा अंधिरा रहता हो, क्योंकि दीप तो बन चुका है पहले से, दीप की जानकारी तो पहले हो चुकी है, दिया बाती की जान कारी मनbreathes고 हो चुकी तो कोई ऐसा उटसब तो है कि प्रकास जलाना है क्योंकि प्रकास तो समय के नुष्ब बहुत पढ़े से हो रहा है मंगर प्रकास का उटसब है तो हम इसमें दरसल धBa मघ लगाना भूल गे क्यों भूल गे क्योंगि उस समय तो common । थी के धम से खाना है धम का प्रकास है आज भी बहुत जगे प्रकास उस्व मनाते हैं अपने गुरूओं का लोग कहते हैं हम अपने गुरू का प्रकास उस्व मना रहे हैं तो तो प्रकास उस्व मनाते हैं लोग तो ये प्रकास उस्व यानि धम प्रकास उस्व बहुत पहले से गुद खेलना, शराप पीना, मास खाना, पठा के छोड़ना, ये दरसल धम को खतम करने का या धम को मोडने का या इसका व्यापारिक रूपांतरण करने का एक सफल प्रियास रहा है, जैसा कि सारे के सारे फैस्टिवल में रहा है, जो भारत के रहे हैं, भारत के सारे फैस्टिवल ज क्योंकि अब बुद्ध आ गए हैं, आके वो रुके हैं, पहुंच गए हैं दीपावली में, तो उस दिन इसको कहते हैं कि ये प्रकास का दिन है, आज भगमान आये हैं तो प्रकास देंगे तो वो धम का प्रकास देना सुरू करते हैं, और धम का प्रकास दे रहे हैं, तो account नहीं है कोई सौना नहीं कोई चान्दी नहीं तो दरसल धन किसको कहते थे पहले समय में धन उसको कहते थे जो ज्यान होता था धनवित्ती नाम है इसका सभी धनवित्ती का मतलब है कि ज्यान का पूरा संध्र है इसको धनवित्ती बोलते हैं तो जो लोग धनवान होते थे व जाता होगी, लोग धन का मतलब जो धई और ग्रेन और ग्यान को छोड़कर पैसे और रुपे पे आ गए और चेक पे आ गए और पॉपर्टी का गए तो उस समय के हिसाब से जो गोवर धन है, गोवर का मतलब है गौतम वरंग, गोवर का मतलब गाय नहीं होता और गोवर का मतलब गोवर भी नहीं होता क्योंकि आप जो बताया गया है और जो दिमाग में डाला गया है और जो किताबों में लिखा गया है वो यह है कि गोवर वो होता है जो गाय मल करती है पाली में गौ का कोई भी ऐसा सब्द नहीं है जिससे गाय बनता हो और ना गाय का सब्द है पाली में धेनू सब्द है यानि जो काव है उसको धेनू बोलते हैं ना गौ बोलते हैं ना गाय बोलते हैं गौ और गाय बहुत बात के सब्द हैं जो बदले गए हैं असल पाली में जो गौ का मतलब है वो गौतम की लाइनेस से है यानि गौतम का जो कुल है उससे गौतम है यानि जो चीज उससे संबंदत है गौतम कुल से और गौतम से वो गौ से आरह होती है जैसे गौरक्खा गौरक्खा का मतलब है गौतम की रख्खा करने वाले रख्षा तो वर का मतलब क्या है, वर का मतलब होता है, मौका या स्रेष्ट, यानि गौतम का स्रेष्ट, गौवर का मतलब हो गया, गौतम का स्रेष्ट, और धन का मतलब हो गया, आप धम भी कह सकते हैं, और ग्यान भी कह सकते हैं, तो गौतम वरंग, यानि गौतम वर धम, या गौतम वर धन, याने उनका घ्यान जो सबसे स्रेष्ट है, वो दे रहे हैं, तो युद दिन नाम पढ़ गया गौतम वर धन, या धम और उससे अगले दिन जैसे जैसे वो घ्यान दे रहे हैं, लोगों को सिखा रहे हैं, तो क्या होता है? भै दूर यानि भै दूर हो रहा है तो भै दूर का दिन है यानि भै दूर होना सुरू हो गया तो भै दूर से भैया बना दिया और दूर का दौज कर दिया भैया सब्द पाली में नहीं है क्योंकि भैया में दो मातराइं लगती है और दो मात्राओं का एक भी सब्द पाली में नहीं है तो ये भै दूर है भै दूर का मतलब है कि जैसे जैसे ग्यान प्राप्त होता है ग्यान का प्रकास आता है, धम का प्रकास आता है भै दूर होना सुरू होता है और बदंत जो बोलते हैं जो भिक्कू होते हैं, उनको बधंत बोलते हैं, तो बधंत का मतलब है, जिसका भै का दंत हो गया हो, दमन हो गया हो, जिसका भै खतम हो गया हो, और भंते ही उसको बोलते हैं, जिसका भै का अंत हो गया हो, बधंत की short form है भंते, यानि बधंत पूरा नाम है, short में भंते बोलत तो वहां लोगों का बैदूर हो रहा है तो एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन महिलाओं में और बच्चों में यो महिला हैं उमें तो बड़ा जोस है वो सीख रहे हैं, अपना बैदूर कर रहे हैं नई जानकारी है, नया प्रकास है पहली बार देखा है पेड़ के नीचे बैटके क्यों दर्शंकल्ब करते फिर किसे सीख लेते जैसे बाकी सीखा उन्होंने मगर बात नहीं बनी तो उस समय किसी के पास था भी नहीं और जब बुद्ध को यानि कि सिद्धत गौतम को ये ग्यान प्राप्त हुआ तो उनको खुद ही अकिन नहीं तो साथ हपते तक तो सिद्धत ने खुद चेक किया किया सच मैं परंग्यान लास्ट इल्टिमेट इल्टिमेट नॉलिज माइंड की और बौडी की आगई या नहीं आई सीखी या नहीं सीखी साथ हपते में जाकि यकिन हुआ को सिखाने का काम सुरू किया तब लोगों को काउ करती है जो मल करती है मढ़े बोलते है मिढ़े बोलते है इसको पाली के अंदर अब मिढ़े तो सभी का होता है अगर गाए के मिढ़े को गोबर बोलेंगे तो भैस के मिढ़े को यानि मल को क्या बोलेंगे भैस के भैस वर या जो बकरी है उसके क्या बोलेंगे बकरी वर या जो घोड़ा है उसके क्या बोलेंगे घोड़ा वर या जो बैल है उसको क्या बोलेंगे बैल वर तो ऐसा नाम कहीं नहीं मिलता इसका मतलब है कि गोवर जो नाम है वो जूटा नाम है क्योंकि गोवर अगर होता तो बाकी सब को भी फिर उसके नाम से बुला जाता जैसे आदमी जो करता है तो उसका आदमी वर होता नर वर होता तो इसलिए ये जूटा है तरसल गौतम वरंग को बदलने के लिए लोगों के दिमाग में गाली डालने के लिए गंदी डालने के ल इसको ठीक कर लें फिर लगातार महिला जो सीखती हैं तो वो विपस्ना साधना करती है तो विपस्ना साधना में तो एक दिक्त यह है कि आप पुरा खाना नहीं खा सकते खाने की मात्रा की जानकारी आपको होनी चाहिए वन्ना आपको नीद आएगी आपकर नहीं सकते तो महिलाओं ने खाना छोड़ दिया तो वो क्या कर रही है उपस्त कर रही है मगर विपस्ना तब ही कर सकते है खाने की मात्रा हो यानि के कम खाना खाना है खाना जरूर है तो उनको अर्द दिये जाते हैं कि बीचा की बीच में आदा खाना की लोना काल तो कि पांदड़ है उन्को अद में बना लाकते काना था ओकते की बुर्णा की रिफ कता हैं कि चाहे बेसक वह पानी है तो पानी में भी इस्तर है क्योंकि ध्यान साधना में है चाहे बेसक हाँ हवा चल ली यह वह इस्तर है तो अगर पानी भी आगे तो इस्तर है तो महिला सीख रही है तो च्छे दिन होगे सीथे सीथे क्योंकि दिपावली अमावा से उसको आये थे और अगले दिन से सिखाना शुरू किया और अगले दिन से सिखाना शुरू करते करते भैधूर हो रहा है तो जब उनका भैधूर हो रहा है तो फिर वो छटे दिन में उनको confusion पैदा होता है चटे दिन में बहुत सारे साधाक और बहुत सारे जो विपस्णा करने वाले लोग हैं उनको ये भर्म होने लगता है जो हम कर रहे हैं उससे कुछ हमें प्राप्त होनी रहा है कुछ होगा भी या नहीं होगा अरे ये वेकार की चीज तो नहीं है हमें वेकार फालतुमत नहीं बठा दिया कुछ आया तो है नहीं कुछ हमारा भरा तो हुआ नहीं ये छटे दिन और पांच दिन बहुत ज़्यादा होता है illusion होता है, भरम होता है, घबरा जाता है आदमी इसलिए इस छटे दिन को खास दिन बनाया गया, ताकि उससे निकल सकें, इसको छट बोलते हैं और जो इससे निकल जाता है वो आगे अपना सारा जीवन सुक्र में करता है, इसलिए इसको छट बोलते हैं तो छट का बड़ा फेस्टिवल क्योंकि छट विजय प्राप के लिए विपस्टा साधना में जीत के छटा दिन निकाल दिया तो छट का दिन उस छेतर में बहुत धुमदाम से मनता है यानि कि वहाँ जो धीपावली है, बुद्ध के आने का दिन जो है, वो इतना धुमदाम से नहीं बनता जितना की सकसेस का यानि सफलता अगर दिन बहुत ज़्यादा बनता है और उसके बाद में फिर लोग लगातार सीखते रहते हैं, सीखते रहते हैं और ये जो गोवर्धन के बाद में जो एकला दिन आता है भहिया दूज का तो भहिया दूज आता है बहन दूज नहीं आता है इससे ये पता चलता है कि भहिया जो सब्द है वो फर्जी सब्द है क्योंकि बुद्ध के समय में महिलाओं की मानेता ज़्यादा ज़्यादा थी पुर्सों की मानता कम थी अगर पहले आएगा तो बहन दू जाएगा बाद में आएगा तो भहिया दू जाएगा मगर खाली भहिया दू जाता है इससे ये क्रियर हो जाता है कि जूटा सब्ड है ये दरसल भह दूर करने का दिन है तो ये सारी की सारी जो दिपावली की, धंपकास उसब की, धंपकास दिद्धिपसो की, या दीबदान की, या दीबदान उसब की, दीबदान का मतलब है प्रकास का दीब देना, जो भी उसब का दिन है, ये भारत में और एशिया के अंदर, मैंनमार में, नेपाल के अंदर, और ये थाइलेंड के अ है कि असो की जो 84,000 दिये हैं उनकी खुशी में लोग दिये जलाते हैं 84,000 इस तो उप हो सकता है बाद में लोगोंने स्टार्ट किये हो उसके सास्त बड़ा हो मगर दिये सब जलाते हैं एक प्रतीक है कि धम का प्रकास फैल रहा है और भिकू पवर्णा की निकल रहे हैं और बुद्ध भी निकल चुके हैं सबसे पहले वो अपने गाउं आए हैं 6-7 साल बाद आये थे क्योंकि तब तक राहल उनका बड़ा हो गया था और वहां उन्होंने पूरा धंका प्रकास दिया नहीं जानकारी आ गई मगर authentic नहीं है नहीं जानकारी तोकि जो authentic जानकारी है वो बड़ी बहुती ज्यादा लोगों के मन मस्तिक्स में होती है इसलिए इस दीपावली को या इस धंपकास उससब को लोग नाम भूल गए इसका purpose क्या था ये भूल गए मगर उससब नहीं भूल करते हैं जो सिद्ध की मा का नाम है जो सिद्ध की मा है उनकी वो पूजा करते हैं को कि घर के अंदर बहुत ज्यादा धाई और धानने आया है उसकी पूजा का मतलब है कि वो पावन वचन जो बुद्ध के हैं उनको जानते हैं पूजा का असली मतलब मैंने एक वीडियो ब आप सबी से यह निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में konvert करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में फ्टाब में छापनी चाहिए या इसकी जो audio है उसा अपिसिया नीकाल बहिजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है, यह सभी copyright free है, आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे, या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं, अपनी नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हीं की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामी संगं सरेणं गच्छामी बूतियं पी बुद्धं सेणं गच्छामी बूतियं पी बुद्धं सर्मं गच्छामी बूतियं पी धम्मं मर्सेणं गच्छामी बूतियं पी बुद्धं सर्मं गच्छामी बूतियं पी संगं सेणं गच्छामी बुखियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छानी बुद्धं सर्णं कच्छानी ततियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी